कहानी के शुरू में हमें कपल को देखते हैं जेम्स एक राइटर था उसने एक किताब भी लिखी थी पर उसके किताब पूरी तरह फ्लॉप होती है जेम्स की बीवी बहुत अमीर थी उसके डैड बहुत बड़े बिसनिस मैन थी इसलिए जेम्स अपनी बीवी के पैसों पर एश करता था वो दोनों एक ऐसी चगापर चुटिया मनाने गए थी जिस शहर में रहने वादे लोग बहुत गरीब थे वहाँ एक होटेल था जो मेर लोगों के लिए बनाया गया था ताकि उनको इस होटल में रखा जाए और होटल की इर्दगिर्द इन्होंने फैंस बार भी लगाई हुई थी ताकि कोई भी इस शहर का गरीब आदमी इस होटल के अंदर ना आ पाए अब जेम्स की बीवीव से कहती है कि मैं यहाँ पर खाना नहीं खा सकती पास ही एक चाइनिस होटल है मैं वहाँ पर चाकर खाना खाऊंगी अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आ सकते हो जब यह अपनी बीवी के साथ जा रहा था तो यह होटल में एक आदमी को देखता है जो बाइक लेकर सब चीज़े तोड रहा था गैबी यहाँ पर जेम्स को ये भी बताती है कि वो उसकी बहुत बड़ी फैन है उसने उसकी किताब को भी पड़ा है ये सुनकर जेम्स काफी हैरान हो गया था क्योंकि उसके किताब तो फेल हो गई थी गैबी उसे कहती है मैं तो आपकी किताब के दूसरे हिस्ते का इंतजार कर रही हूँ थोड़ी दिर बाद गैबी का हस्पेंट पिया जाता है ये दोनों जेम्स को अपने साथ रात को खाने का बोलते हैं रात को जेम्स जब अपनी बीवी को लेकर होटेल में चाता है तो वहाँ पर गैबी और उसका हस्पेंट पी थे ये सब आपस में अपने अपने काम के बारे में बातें करते हैं गैबी बताती है कि वो एक एक्टरूस है जबकि उसका हस्पेंट एक बिसनिसमेन है ये सब मिलकर खाना खाते हैं और खूब मस्ती करते हैं जब सुबा होती है तो जेम्स अपने बीवी को उठाता है बताता है कि आज हम गैबी और उसके हस्पन के साथ बाहर समंदर के किनारे घूमने जाएंगे जेम्स की बीवी ये सुनकर कहती है ऐसा नहीं हो सकता हम इस होटल के बाहर नहीं चा सकते ये शेर हमारे लिए ठीक नहीं है और मैंने सुना है यहाँ पर आई दीन गतल या फिर चोरिया होती रहती है पर जेम्स उससे कहता है फिकर नहीं करो मैं तुम्हारा खयाल रखूंगा ये होटल के गार्ड को पैसे देते हैं और निकल जाते हैं जब ये समंदर के किनारे पर थे तो जेम्स जब अकेला था तो गैबी उसके पास जाती है जेम्स ये देखकर काफी हैरान हो गया था वो सोचता है कि गैबी का उसकी तरफ बहुत धियान है वापिस चाते हुए की गारी के आगी आ गया था जब ये बाहर चाकर देखते हैं तो वो आदमी मर चुका था जेम्स की पीवी ये सब देकर काफी परेशान हो गई थी वो जेम्स से कहती है कि हमें पूलेस को इस बात के बारे में बता दीना चाहिए पर गैबी उन्हें मना करती है कहती है यहां के पुलिस बहुत खतरनाक है वो मुझरिम को पकड़ कर उनके साथ बहुत बुरा सलूक करती है जेम्स और उसकी बीवी ये सब सुनकर डर जाते हैं इसलिए वो किसी को कुछ भी नहीं बताते और होटेल में वापिस आ जाते हैं सुबा को जेम्स की जब आँख खुलती है तो वो बहुत जादा ठका हुआ था तब ही उसके तरवासे पर बेल बच्टी है जब ये जाकर देखता है तो बाहर आर्मी खड़ी थी जो इनको पकड़ने आई थी वो इसे और इसकी बीवी को पकड़कर ले जाते हैं ताकि इन दोनों से उस आदमी के बारे में पोच्ट आज कर सकें जिसका इनकी गाड़ी से एकसिडेंट हुआ था पोचने पर जेम्स की बीवी सब को सच बता देती है कि उसके हस्बिंट से उस रात उस आदमी की मौथ हुई जेम्स को अलग रखा गया था उसके पास एक ऑफिसर आता है जो उसे बताता है कि तुम्हारी पीवी ने तुम्हारे गुना कबोल कर लिये हैं जेम्स कहता है मुझे क्या सजा मिलेगी आफिसर कहता है तुम्हारी सजा सिर्फ मौत है जेम्स रोता है कहता है मैं इतने जल्दी नहीं मरना चाहता आफिसर कहता है तुम्हें मरने को कौन कह रहा है सजा मिनेगी पर तुम्हें नहीं तुम्हारे क्लॉन को तुम्हारे हम शकल डुप्लिकेट इनसान को James उससे पूछता है ऐसा कैसे हो सबता है Officer कहता है पैसों से सब कुछ हो सकता है हम इनसान की Clones बनाते हैं जिससे उसे सजा मिल जाती है असल इनसान को नहीं और जो असल मुझ्रिम होता है वो बच जाता है यह सब बाते सुनकर Officer की James A.T.M. जाता है बहुत सारे पैसे लाकर Officer को दे देता है फिर ये लोग James का नाप लेते हैं और उसे तयार करके एक कमरे में भीच दिया जाता है जहां पर एक अलग तरह का Liquid था जो वो बढ़ने लगता है तो उसका एक Clones तयार हो जाता है James की जब आंकें खुलती हैं तो उसके सामने उसकी बीवी थी जो उसको बता रही थी कि तुम्हारा Clones बन गया है जो बिल्कुल तुम्हारी तरह लगता है अब ये उसे अपने साथ ले जाती है जहां पर James का Clones था James अपने हिचासे इनसान यानि के अपने हमशकल को देकर हैरान था जो बिल्कुल उसकी तरह था वो बोल सकता था सांस ले सकता था अब James की Clones को सजा दी जानी थी जहां पर सब लोग जमा थे जो उसकी सजा को देखने आये थी सजा उस आदमी के बेटे ने देनी थी जिसको James में मारा था वो बच्चा आकर James की Clones को मार देता है इस तरह असल James की सर से खोन माफ हो गया था James अब यह सोचता है ऐसा क्या है इस शेहर में कैसे वो सकता है ऐसा जब ही वापिस होटेल जाकर अपना सामान पे करते हैं क्योंकि James की बीवी अब यहाँ पर रहना नहीं चाहती थी वो इन सब बातों से डर चुकी थी मगर तब James का पासपोर्ट नहीं मिलता वो होटेल की काउंटर लीडी के पास चाहता है और कहता है क्या मेरा पासपोर्ट आपकी पास है वो कहती है नहीं पर हाँ जब तक आपका पासपोर्ट नहीं मिल जाता मैं आपके ट्रिप को एक हफ़ते और बढ़ा सकती हूँ James उसे हाँ बोल कर चला जाता है तब ही वहाँ पर गैबी आती है एक हादसे की वचा से मारे गए उनकी मौत का इल्जाम मेरे हस्बेंट के सर पर लगा उन्हें पकर लिया गया और मौत की सजा मिली तब हमें यहाँ पर ये बात पता चली कि अगर यहाँ की गॉर्मेंट को पैसे दें तो वो मुच्रिम की कलॉन बना देती है जो सजा कलॉन को मिलती है और असल मुच्रिम रिहा हो जाता है गैबी कहती है हमारे जैसी और भी बहुत से लोग है जिनके साथ ही सब कुछ हो चुका है अब वो जेम्स को अपने साथ लेकर जाती है और उन लोगों से मिलवाती हैं इनका एक छोटा सा ग्रूप था और इन्हें यहाबर रहकर यह सब करने में मज़ा रहा था मतलब वो किसी भी आदमी को मारते फिर पैसे दे कर अपने कलॉन बनमाते उसको सजा दिलवा कर खुद बच जाते थे कैबी सब को जेम से मिलवाती हैं यह सब प्लैन करते हैं जिस होटेल में यह रह रही हैं यहाँ के मालिक का घर पहार के उपर है क्यों न हम वहाँ पर जाकर उसको सबक सिखाएं जेम सुनकर कहता है यह सब ठीक नहीं है पर यह सब उसे मना लेते हैं जिसके बाद यह एक दोका बना लेते हैं तभी वहाँ पर होटेल के माली का गार्ड आता है जो सब पर गोलिया चिला रहा था तभी कैपी जेम्स के हाथ में बंदूख देती है और कहती है कि सब को मार दो इसी उसमें एक गोली होटेल के माली को लग जाती है वो मर चुका था कैपी का एक साथी भी जख जब यह उसका इलाज करने एक कमरे में जाती है जहां पर पुलिस आपर सबको पकड़ लेती है पुलिस ओफिसर इनकी पास आता है और कहता है की लोग बहुत जून कर चुके हैं और उन्होंने इनके बहुत से क्लौन्स बनाई है अब और ज़एदा इनकी क्लौन्स नहीं बना सकते अब ओफिसरिन सबको एक कमरे में ले जाता है जहां सबके गले काटकर उन्हें सजा दी जाती है तब ही हम देखते हैं वहाँ पर वैठे कुछ लोग तालिया बजा रहे थे और वो कोई और नहीं बलकि गैबी और जेम्स की ग्रूप के लोग थे जो अपनी क्लोन्स को मरता हुआ देख रहे थे जेम्स को भी अब इनकी साथ ही काम करने में मज़ा रहा था जब यह होटेल में जाता है तो इसकी बीवी से कहती है मैं यहां पर और देर नहीं रह सकती मैं जा रही हो यहां से जेम्स कहता है ठीक है तुम जाना चाहती हो तो चाओ पर मैं नहीं जाना चाहता, जेम्स की बीवी को उसका बरताओ बुरा नग रहा था, इसलिए वो इसे छोड़ कर चली जाती है, जेम्स अब गैबी के पास जाता है, और कहता है कि मेरी बीवी मुझे छोड़ कर चली गई, गैबी उसे कहती है, तुम फिकर नहीं करो, तुम्हारे साथ मैं और खास किसम की दवाई देती हैं, जिसमें नशा था, जेम्स को भी गैबी के क्रूप के साथ रहे कर, लोगों को मार कर मज़ा आने लगा था, एक दिन ये प्लैन करते हैं, कि पुलिस अफिसर को अगवा करके, उसे मार देंगे, ये ऐसा ही करते हैं, पुलिस रेशन जाकर आफिसर को अगवा करते हैं, और फिर जेम्स को कहते हैं, कि वो सबसे पहने उसे मारे, जेम्स वो ही नशा सूंगता है, जिससे वो अपने आपको बहुत ताकतवर समझ रहा था, ये आफिसर को बहुत मारता है, जब गैबी उस आफिसर के मुँसे कपड़ा हटाती है, तो वो आफिसर नहीं, बलकि जेम्स का डुब्लिकेट क्लॉन था, गैबी कहती है, हम तो सिर्फ तुम्हारे साथ मजाग कर रहे थे, ये बात जेम्स को बहुत बुरी लगती है, वो अपने आपको एक कमरे में बंद कर लेता है, और सोचता है, ये तो बहुत खतरनाक ग्रूप है, जो उसे तो कुछ भी नहीं समझते, वो लोग सिर्फ उसका इस्तिमाल कर रहे हैं, ये खुद को कमरे में बंद करके फिर अपना पासपोर्ट वाश्रूम से रिकालता है, जो इसने वहाँ पर खुदी चुपाया था, ताकि वो यहाँ पर रुख सके, पर अब वो वाप टूप दिखाकर कहती है, बसे नीछे उस्तो उत्रों, जो जेम्स उसके पाद को नहीं मानता, गयवी उस बस के आगे आगर, ड्राइवर से कहती है, जी झेम्स चहेए, अब जेम्स बस से नीछे उतर जाता है, गयवी और उसके साथी जेम्स को पैडल ही होटेल तक चला दे गोली जेम्स के पाउं पर जाकर डगती है जिससे पुल जखमी हो गया था उसे जंगर में भागते भागते रात हो गई थी तब ही उसे एक घर नजर आता है वहां पर दो लेडीज इसे देखती है और जेम्स को अपने घर ले जाकर इसका इलाज करती है जब इसको खोश आता है तो ये फिर से बाहर जाता है जहां पर गैबी का पूरा ग्रुप इसका इंतिजार कर रहा था गैबी से कहती है कि आज तुम्हारा इंतेहान है कि तुम कितने बहादूर हो तुम्हारी लणाई यहाँ पर एक डॉक से होने वाली है अगर तुमने उसे मार दिया तो हम मारना पड़ता है और फिर बहुत रोता है ये लोग बताते हैं कि ये सिर्फ तुम्हारे डॉग का डुप्लिकेट था गैबी आकर इसको चुप करवाती है दिखने में ऐसा था कि जैसे हुई इंग बच्चे को चुप करवा रही हो जिसके बाद हमें दिखाया जाता है जेम् जेम्स किसी से बात नहीं कर रहा था पिर ये सबी एरques पर जाकर अपनी अपनी फ़्लाईट्स पकड़ कर चले जाते हैं पर तुब हम जेम्स को देखते हैं जो अभी भी यहीं एरेकर पर था वो इन गारी पकड़ता है और बापीसे होटेल में चला जाता है कहानी के आकर म पारिश के मज़े ले रहा था उसे देखकर ऐसा लगता था कि उसे इस शहर इस होटेल में मज़ा आने लगा था जेम्स शायद अभी भी इन सद्मों में था कि उसके साधी सब कुछ हुआ क्या था तो ये कहानी एक ऐसे शहर के बारे में थी जहां पर अगर कोई इंसान गुन से बड़ा गुना भी माफ करवा सकता है जैसा जेम्स ने किया था और इसी के साथ की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है